बॉलीवुड एक्ट्रेस Taapsee Pannu फिर से तैयार हैं अपनी फिल्म Shabaash Mithu के नए ट्रेलर की रिलीज के साथ। तापसी ने हमें याद दिलाया है कि महिलाओं को जमकर पोर्ट्रे करना जरूरी है। बॉक्स ऑफिस पर पिंक, बदला, मिशन मंगल, थप्पड़ जैसी सुपरहिट फिल्में देने के बाद हम कह सकते हैं कि तापसी वास्तव में किरदार में उतरना जानती हैं। फिल्म Shabaash Mithu नामक उनकी नई फिल्म के ट्रेलर रिलीज के साथ हम उनसे इसी चीज की उम्मीद करते हैं। हालांकि इस बार उम्मीद पहले से भी अधिक है, क्योंकि वह इस बार हमारी पसंदीदा महिला भारतीय क्रिकेटर मिताली राज की भूमिका निभा रही हैं। मिताली राज अपने 23 साल के लंबे करियर में रिकॉर्ड तोड़ परफॉर्मेंस के लिए जानी जाती हैं। वह एकमात्र महिला क्रिकेटर हैं जिन्होंने वुमेन्स वनडे इंटरनेशनल मैचों में 7000 रन के आंकड़े को पार किया है। और यह फिल्म Shabaash Mithu उनके बचपन से लेकर उस महान स्थिति तक की यात्रा को दिखाएगी जो उन्होंने हासिल की है। ट्रेलर की शुरुआत एक युवा मिताली से होती है जो पुरुषों की तरह ही क्रिकेट खेलना चाहती हैं। इस फिल्म में हम अभिनेता विजय राज को भी देखेंगे जो मिताली के कोच के रूप में दिखाई देंगे। वह इस युवा लड़की की प्रतिभा को पहचानने वाले पहले व्यक्ति होंगे। ऐसा लगता है कि फिल्म का मुख्य फोकस इन दो प्रतिभाशाली अभिनेताओं पर ही होगा, क्योंकि वह इस युवा महत्वाकांक्षी महिला की असामान्य कहानी को दर्शाएंगे। ट्रेलर ने फिल्म के मोटो को अपने प्रतिभाशाली डायलॉग से दिखाया है। ट्रेलर में तापसी एक डायलॉग कहती हैं, ऐसा खेल के दिखाएंगे कि हमारी पहचान कोई कभी भूल ना पाए। यह फिल्म न केवल उनके संघर्षों को दिखाती है, बल्कि यह भी बताती है कि एक अनजान जगह पर अपनी पहचान कैसे बनानी है। इस फिल्म का निर्देशन श्रीजीत मुखर्जी ने किया है, जो ज्यादातर बंगाली इंडस्ट्री के लिए काम करते हैं। Taapsee Pannu ने TWITTER पर अपनी इस फिल्म का ट्रेलर शेयर करते हुए लिखा, नाम तो आप जानते ही हैं, अब मिताली के लेजेंड बनने के पीछे की कहानी को देखने के लिए तैयार हो जाइए। जिस महिला ने द जेंटलमैन गेम को फिर से परिभाषित किया, उसने खुद की कहानी बनाई है और मैं इसे आप तक लाने के लिए सम्मानित महसूस कर रही हूँ। Shabaash Mithu 15 जुलाई को रिलीज होगी।